हेलो दोस्तों दोस्तों Jammu and Kashmir service selection board की तरफ से एक बहुत ही बड़ी और इम्पोर्टेंट अपडेट आई है। जी हां दोस्तों, Jammu and Kashmir service selection board ने नई एडवर्टीजमेंट नोटिफिकेशन निकाली है, advertisement notification number two of 2022। दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर जरूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि animal and sheep husbandry department में टोटल वैकेंसीज जो निकाली गई हैं वो है टेन। इसी तरह होम डिपार्टमेंट में निकाली गई है थर्टी और रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में निकाली गई है वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर। इसी तरह एआरआई ट्रेनिंग डिपार्टमेंट में निकाली गई है टू वैकेंसीज और इस तरह नोटिफिकेशन नंबर टू ऑफ 2022 में 168 वैकेंसीज निकाली गई हैं। दोस्तों अब मैं आपको डिटेल्ड बताना चाहूँगा कि कौन-कौन सी पोस्ट यहाँ पर निकाली गई हैं और कितनी वैकेंसीज हैं। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं यहाँ पर जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर के लिए एक वैकेंसी निकाली गई है और साथ में यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन देख रहे हैं कि ग्रेजुएशन इसकी क्वालिफिकेशन रखी गई है। इसके बाद ड्राइवर की पोस्ट निकाली गई है, टोटल एक पोस्ट निकाली गई है, middle with valid hill driving licence रखा गया है। इसके बाद जूनियर असिस्टेंट के लिए एक वैकेंसी निकाली गई है, ग्रेजुएशन इसकी क्वालिफिकेशन रखी गई है। इसी तरह आप देख रहे हैं जूनियर असिस्टेंट के लिए दो वैकेंसीज निकाली गई हैं, क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन रहेगी और बाकी ये स्किल टेस्ट टाइप टेस्ट होगा। और इसके बाद जूनियर असिस्टेंट ये कश्मीर डिवीजन के लिए, ये जम्मू डिवीजन के लिए है, दो वैकेंसीज निकाली गई हैं। इसी तरह जूनियर असिस्टेंट बारामूला के लिए five plus one plus one और वन जो है यानी टोटल वैकेंसीज एट निकाली गई हैं बारामूला के लिए। और इसके बाद आप देख रहे हैं अनंतनाग के लिए जूनियर असिस्टेंट की जो वैकेंसीज हैं वो फाइव निकाली गई हैं। और इसके बाद कुलगाम के लिए सिक्स वैकेंसीज निकाली गई हैं, पुलवामा के लिए फाइव वैकेंसीज निकाली गई हैं, शोपियान के लिए सेवन वैकेंसीज निकाली गई हैं और बांडीपोरा के लिए इलेवन वैकेंसीज और ये गांदरबल के लिए निकाली गई हैं फोर वैकेंसीज, बडगाम के लिए सिक्स वैकेंसीज, कुपवाड़ा के लिए टेन और सांबा के लिए फोर। इसी तरह आप देख रहे हैं कठुआ के लिए सात, उधमपुर के लिए टेन, रियासी के लिए फोर, डोडा के लिए निकाली गई हैं फाइव, किश्तवाड़ के लिए फाइव, रामबन के लिए फोर, राजौरी के लिए एट, पुंछ के लिए एट और यूटी लेवल की जो पोस्ट रहेगी असिस्टेंट सुपरिंटेंडेंट जेल्स के लिए सेवन वैकेंसीज निकाली गई हैं और साथ में क्वालिफिकेशन जो है वो ग्रेजुएशन रखा गया है और ये फिजिकल फीचर्स हैं जिनमें मेल के लिए 5.6 इंच रखा गया है और चेस्ट 32 33 रखा गया है। फीमेल के लिए फाइव फीट टू इंच रखा गया है और फिजिकल फिटनेस और बाकी जो क्राइटेरिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसी तरह होम डिपार्टमेंट में असिस्टेंट साइंटिफिक ऑफिसर नारकोटिक्स के लिए यूटी लेवल के लिए निकाली गई हैं थ्री वैकेंसीज और क्वालिफिकेशन मास्टर्स डिग्री रखी गई है केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री, फॉरेंसिक साइंस और यहाँ पर मिनिमम 50 परसेंट मार्क्स रखा गया है। और इसके बाद आप देख रहे हैं होम डिपार्टमेंट में assistant scientific officer chemistry and toxicology, इसके लिए भी फाइव वैकेंसीज निकाली गई हैं और यहाँ पर क्वालिफिकेशन सेम रखी गई है। और इसी तरह होम डिपार्टमेंट में assistant officer scientific officer DNA के लिए निकाली गई है एक वैकेंसी और master degree in zoology, botany, microbiology और बायोटेक्नोलॉजी वगैरह यहाँ पर क्वालिफिकेशन रखी गई है। इसी तरह होम डिपार्टमेंट में assistant scientific officer biology serology के लिए वैकेंसी निकाली गई है यूटी लेवल की तीन और सेम क्वालिफिकेशन यानी जोलॉजी, बॉटनी, माइक्रोबायोलॉजी यहाँ पर वगैरह क्वालिफिकेशन रखी गई है। और असिस्टेंट साइंटिफिक ऑफिसर फिजिक्स के लिए होम डिपार्टमेंट में तीन वैकेंसीज निकाली गई हैं और यहाँ पर qualification masters degree in physics, biophysics, applied physics वगैरह क्वालिफिकेशन रखी गई है। आगे असिस्टेंट साइंटिफिक ऑफिसर ब्लास्टिक्स के लिए तीन वैकेंसीज निकाली गई हैं और यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन भी साथ साथ चेक करें। असिस्टेंट साइंटिफिक ऑफिसर डॉक्यूमेंट्स के लिए टू वैकेंसीज निकाली गई हैं। Assistant scientific officer cyber forensics के लिए थ्री वैकेंसीज निकाली गई हैं। आगे हम देखेंगे animal and sheep husbandry department में, तो यहाँ पर ड्राइवर की पोस्ट निकाली गई है अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए, श्रीनगर के लिए एक और matric with having hill driving licence यहाँ पर क्वालिफिकेशन रखा गया है। इसी तरह बडगाम के लिए दो पोस्ट निकाली गई हैं, कुलगाम के लिए दो, कुपवाड़ा के लिए एक पोस्ट निकाली गई है, बांडीपोरा के लिए तीन निकाली गई हैं, बारामूला के लिए एक, कश्मीर डिवीजन के लिए ट्रैक्टर ड्राइवर के लिए दो और रीटचर आर्टिस्ट के लिए यहाँ पर निकाली गई है एक वैकेंसी कश्मीर डिवीजन के लिए, ये A R I N training department के लिए निकाली गई है।
और एआरआई एंड ट्रेनिंग्स में निकाली गई है जम्मू डिवीजन के लिए एक वैकेंसी और इस तरह ये टोटल वैकेंसीज 168 निकाली गई हैं। और साथ में यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इस के लिए क्वालिफिकेशन यानी रीटचर आर्टिस्ट के लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है matric with certificate of apprenticeship. दोस्तों अब हम बात करेंगे डेट्स की। तो दोस्तों याद रखें कि आप इन वैकेंसीज के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं ट्वेंटी फरवरी 2022 से और इनके लिए लास्ट डेट रहेगी ऑनलाइन सबमिशन की, वो है ट्वेंटी मार्च 2022। अब हम बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वो है एज लिमिट। तो यहाँ पर इन पोस्ट्स के लिए एज लिमिट रखी गई है ओपन मेरिट के लिए 40, एससी के लिए 43, एसटी के लिए 43, आरबीए के लिए 43, एएलसीआईबी के लिए 43, ईडब्ल्यूएस के लिए 43, पीएसपी के लिए 43, सोशल कास्ट के लिए 43, फिजिकली चैलेंज पर्सन्स के लिए 42, एक्स सर्विस के लिए 48 और गवर्नमेंट सर्विस कंट्रेक्चुअल एम्प्लॉयमेंट के लिए 40 रखी गई है। अब हम एप्लीकेशन फ़ी की बात करते हैं तो एप्लीकेशन फ़ी को दो कैटेगरीज में यहाँ पर डिवाइड किया गया है, junior scale stenographer, junior assistant, assistant superintendent jails. इसके लिए जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं फाइव हंड्रेड रुपी पे करने होंगे और जो S C, S T, P W D, E W S category के हैं उनको फोर हंड्रेड रुपी पे करने होंगे। और जो यहाँ पर आ, बाकी पोस्ट हैं जिनमें assistant scientific officer narcotics, chemistry and toxicology, DNA, biology, physics, ballistics, documentary, cyber forensic, driver, tractor driver और री टचर आर्टिस्ट हैं, उनको जो फ़ी पे करनी होगी वो जनरल कैटेगरी के लिए रखा गया है फोर हंड्रेड रुपी और जो S C, S T, P W D, E W S के लिए है रखा गया है थ्री हंड्रेड रुपीज़। तो दोस्तों ये थी एक इंपॉर्टेंट अपडेट jkSSB की तरफ से जो नई वैकेंसीज निकाली गई हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।